हेलो एन वेलकम माई डियर इस्टुएंट दोस्तों स्वागत है आपका SSC अड़ा के इस GS Rapid Fire में और पहले ही बता दू कि Rapid Fire का मतलब क्या होता है क्योंकि कई दोस्त होते हैं अरे सर इतना तेज क्यों पढ़ा रहे हो क्योंकि भाई जो मैंने कभी न कभी कही न कहीं आपको YouTube प दोस्त आपके इस GS Rapid Fire में हम लोग क्या करने वाले हैं एक से बढ़कर एक question और एक बात याद रखना आज रात 9 बजे भी एक GS का Rapid Fire है वो depend करेगा आपके इस share करने पे कि रात 9 बजे वाला पिछले 8 माह का current affair है ठीक है ना और अभी का तो complete GS plus static G के दोनों का है तो शुरुआ आप किया जाए तो भाई या पहले तो आज शुरुआत किया जाएगा पहले इस session से ठीक है ना तो Sunday थोड़ा सा गाना डबलू कुमार यार मैं कोई गाना वाना नहीं सुना पाता हूं ठीक है ना मैं कोई गाना वाना नहीं सुना पाता हूं क्योंकि यह मेरी class है यार अब गाने की तो class नहीं है ना ठीक है तो पहला आपके पास जो topic है जिन topic से question है वो जरूर मैं सुना सकता हूं कि history, polity, geography, physics, chemistry, bio, static, gk सभी के questions हैं आपके आज के इस rapid fire में जल्दी से share करके ज्यादा से ज्यादा student हो जाओ क्योंकि एक बार जब question की जड़ी सुरू होगी तो वो र रुकेगी नहीं और हां question आएंगे वही मेरा line की धुआधार, लगातार, सांदार तो आपको answer भी करना होगा ना जानदार शुरूआत करते हैं पहले question की ठीक है तो पहले question की शुरूआत करें इससे पहले कि आपके लिए क्या करना पड़ेगा भया कि करीब-करीब 200 plus question है मै इन सारे questions को आपके सामने पहले question पे लेके पहुँच रहा हूँ ठीक है ना क्योंकि मैंने slide उल्टी लगा दिये उल्टी लगा दिये तो इसका मतलब है कि भया question number one से शुरू होना चाहिए ना तो question number one पे पहुँच जा रहे हैं कोई दिकत नहीं है आप लोग बस रुके रह रही है रुके रही है पहुच रहे है यार लेकिन तुम लोग share कर दो डबलू कुमार करें sir sunday special एक थोड़ा सा गाना सुना यार गाना वाना का कोई मेरा ऐसा mood नहीं है कि मैं गाना वगरा कोई सुना दू ठीक है ना मैं कोई गाना वाना आपको सुना दू बस मैं इतना कर स सकता हूं कि आपके लिए पहला question ला सकता हूं ठीक है तो let's start the first question ठीक है और आपका GS rapid fire पहला question यह रहा ठीक है पहला question यह रहा निम लिखित मेंसे किस मिस्रदातू को अमलगम कहा जाता है बताइगा निमलिकित में से किस मिस्रधातू को अमलगम कहा जाता है सवतंत्र आधुनिक भारत के इतिहास में पहले गैर कांगरेसी प्रधानमंत्री कौन थे बताओ जरा और अगर दोस्त पूछ दे कि पूर्ण गैर कांग्रेसी प्रधान मंत्री कौन थे तब याद रखना अटल बिहारी बाजपेई जी हो जाएंगे ठीक है ना अटल बिहारी बाजपेई जी पूर्ण गैर कांग्रेसी लेकिन सिर्फ गैर कांग्रेसी पूछा है तो एंसर हो जाएगा मुरार जी देशाई एंसर मुरार जी देशाई नेट भारत की संसत की सबसे बड़ी समिती कौन है पब्लिक अकाउंट कमेटी आपकी जिसे आप P.A.C. भी कहते हो या जॉइंट पार्लियामेंटरी कमेटी या कमेटी आन पब्लिक अंडर्टेकिंग या इस आत्र सर दो महिने के अंदर, फाइनेंसियल इमेर्जेंसी हालां कि आज तक एक बार भी लगी नहीं है लेकिन दो महिने के अंदर, सम्विधान में राज्य का अर्थ क्या है, what is the meaning of state in the constitution, हर सब्जेक्ट के घूले मिले question है, बस तेजी से एंसर करो, एंसर है दोस्ट, सम्व विधान में राज्य का अर्थ पार्लियामेंट से भी है, विधान मंडल से भी है, और केंद्र सरकार और राज्य सरकार से भी है, राज्य सब्द का अर्थ यही है, जो कि हमारे आर्टिकल किसमें डिफाइन है, आपके 12 में, आर्टिकल 12 में राज्य सब्द का ही अर्थ से द से लेके 329 ए तक किसके बारे में जिगर मिलता है आपके निर्वाचन आयोग के ही बारे में जिगर मिलता है हालही में राष्ट्री खेल दिवस किस तारीक को मनाया गया बताइए राष्ट्री खेल दिवस मेजर ध्यान चंजी की याद में हम लोग जानते हैं कि यह मनाया जाता है 29 अगस्त को ठीक है नेक्स नेक्स ग्रेक बैरियर रीफ के तट पर कौन है कोरल रीफ से बना हुआ पर्टिकुलर आस्ट्रेलिया इस्थित है तो इस्ट एस एस या ठीक है ना इस्ट आस्ट्रेलिया ठीक है याद रखना नेक्स सेवराय पिक भारत के किस राज्य में इस्थित है जवादी सेवराय याद करो दोनों बड़े फेमस नाम है जवादी और सेवराय इस्थित हैं की हड़ी है और इस question का right answer क्या है दोस्त बी steps सबसे वो आपकी क्या है चोटी हड़ी और सबसे लंबी की बात कर लें तो हम लोग फीमर की बात करते हैं जो की जांग में पाई जाती है ठीक है ना next question अगनासे खराब होने पे क्या होता है what would happen if the pancreas is defective यदि आपका pancreas defective हो जाए तो क्या होगा आपका digestion सही से नहीं होगा या आप insulin का form नहीं कर पाओगे या blood का formation नहीं होगा या blood pressure सर इंक्रीज नहीं करेगा सर यदि pancreas खराब होगा तो इंसुलीन और जो glycogen है वो not formed वो इंसुलीन नहीं बनेगा next अगला question गदर आंदोलन की स्थापना किस ने की थी सर गदर आंदोलन की स्थापना 1913 में हुई थी USA के सैन फ्रांसिसको में हुई थी और करने वाले कौन थे लाला हर्दयाल इसके पहले अध्यक्ष का कभी नाम पूछे दोस्त तो याद रखना इसके पहले अध्यक्ष कौन हुआ करते थे फॉस्ट अध्यक्ष सोहन सिंग भखना next question राष्ट्री संगर्ष के दौरान प्रसिद्ध समाचार पत्र केसरी के संस्थापक कौन थे सर केसरी हो या फिर मराठा हो या फिर आर्केटिक होम थियरी हो या फिर गीता रहस्य हो इन सब के लिखने वाले कौन है आपके सी ऑप्षन बाल गंगा धर तिलक जी लोक माने तिलक या बाल गंगा धर तिलक जी भाई शेयर करो जल्दी जल्दी लोक सभा में भारत के राष् राष्ट्रपती सपत लेता है तो उप राष्ट्रपती सपत लेता है राष्ट्रपती के उपस्तिती में कोश्चन का लेबल आसान, मौडरेक और आपके टफ तीनों ही रहेगा ठीक है ना लोगसभा के पहले अध्यक्ष कौन है बताइए लोगसभा के पहले अध्यक्ष सर ल भारती सम्विधान के कितने भाग हैं अब कई लोग यहां पे चक्कर में पढ़ने वाले हैं धडलने सुड़ाओ यार आज दम धुआ धुआा कर दो तो भारती सम्विधान के दोस्तों वर्तवान में 25 भाग है लेकिन हम लोग को पढ़ने में आता है 22 क्योंकि जैसे आपका 9 9A है उसके अलावा आपका 9B है 14A है यह हम लोग 22, 23, 24 के रूप में पढ़ते हैं ठीक है ना next bulletproof window bulletproof window बनाने के लिए निमलिकित में से किस polymer का उपयोग किया जाता है जो bulletproof काच होती है दोस्त उसको बनाने के लिए किस काच का गाड़ियों में लगी होती है ना तो किस काच का उपयोग किया जाता है polycarbonate, polynutrates, polystrine या फिर polyamides तो दोस्तों याद रखना polycarbonates ठीक है ना याद रखना कार में लगता है ये वाला काच bulletproof window कार में लगता है तो polycarbonates से तुम लोग याद रखना ठीक है ना राशप्रति प्रधान मंत्री वाले में लगता है नेक्स अंडमार और निकोबार दीव समू की सबसे उची चोटी कौन सी है याद रखना अंडमार निकोबार में जारवा, सोमपैन, आपके सेंटलीज और ओंग नाम की जन जातिया पाई जाती है और सबसे हाइस्ट पीक ह फाउंडर आफ होमियोपैथी, होमियोपैथी के जनक कौन है, बताईए होमियोपैथी के जनक, सर होमियोपैथी के जनक माने जाते हैं, सैमूल हैनमेन, सैमूल हैनमेन, नेक्स्ट क्वेश्चन, फाइफ किंगडम क्लासिफिकेशन, पाच जगत वर्गी करण किस ने दिया सर्फ फाइफ किंगडम क्लासिफिकेशन विटकर ने दिया हुआ था चीक है न नेश्ट दे चार्टर एक्ट ऑफ 1813 भाहिया आसान आते आते अचानक से कट कटीन आ गया अब बताईए इसका एंसर क्या होगा याद रखना दोस्ट जीयस का रैपिड फायर चल रहा है भारती सिक्षा पर एक लाग रुपया खर्च करने का अंग्रेजों ने किस एक्ट के तहत प्रवाधान किया था तो भारती सिक्षा पर दोस्ट एक लाग रुपया खर्च करने का प्रवाधान अंग्रेजों ने 1813 चार्टर एक्ट के दौरा किया था भारत में सबसे प्राइदीपी नदी कौन सी है सर अगर हम लोग इस पोर्शन को प्राइदीप कहते है भारत का तो ये गोदावरी ये कृष्णा ये कावेरी देखने से ही गोदावरी ललन टॉप लग रही है तो सर गोदावरी इसका एंसर हो जाएगा जिसको हम लोग ब्रिद धंगंगा भी कहते है ठीक है नेश्ट अफ्रिका की कौन सी नदी दो बार मकर रेखा को पार करती है सर लिम पो पो ये ऐसी नदी है भया जो दो बार मकर रेखा को पार करती है कितनी बार दो बार मकर रेखा को पार करती है लिम्पोपो नेक्स यलो इस्टोन नेशनल पार्क कहां इस्थित है यलो इस्टोन नेशनल पार्क विसु के सबसे बड़े और सबसे प्राचीन सबसे प्राचीन तम नेशनल पार्क में से है विसु के यलो अगर कभी आप से पूछ दे कि सबसे प्राचीन नेशनल पार्क कौ क्या था C option madame Blavatsky और Alcott ने टीक है यां करनल Alcott और madame Blavatsky ने الرाजधानी राष्टी-छेत्र-दिल्ली का संदर इसमें मिलता है बदाए डिल्ली किस Article में इसमें से defined है भाई सो अब राजधानी हैまで इसको यह नहीं कर सकते कि सर यह बहुत टफ कोईस्टन है एक ही तो पूछ रहा है राजधानी ऐसा तो नियन की जनरल सभी को पूछ दे रहा है इस कोईस्टन का एंसर होगा बी आप्शन आर्टिकल 239 ए ए में राश्टी राजधानी छेत्र दिल्ली का जिगर मिलता है जमा मेरे भाई आज साम को नौ बजे आज साम 9 पीम पे करेंट अफेयर का रैपिट फायर है पिछले आठ महिने का ठीक है तो कुईला जमा में सबसे अधिक है दामोदर वैली ठीक है दामोदर वैली नेक्स सरकार को कानून बनाने वाले प्राधिकरण को क्या कहा जाता है स सरकार के कानून बनाने वाले प्राधी करण को legislative कहा जाता है कानून को लागू करवाने वाले को executive कहा जाता है और कानून के टूटने पर उसे पुना लागू करवाने वाले को judiciary कहा जाता है ठीक है ना तो legislature, executive और judiciary ये तीन इस्तंब है निमलिखित गवर्नर जनरल में से किसने भारती नागरिक सेवा का गठन किया जिसे बाद में भारती सिविल सेवा के रूप में जाना जाने लगा भाई कारणवालिस को कौन भूल सकता है कारणवालिस ने गठन किया था सती प्रथा इंड किया था लाड विलियम बेंटिक ने वेलेजली ने टीपू सुल्तान की मृत्यू की थी और वारेन हेस्टिंग के बारे में तो मतलब काफी नलायक है बोलो ही मत कुछ मानव मस्तिस का कौन सा लोग सुनने से जुड़ा हुआ है मतलब आपकी स्रमण छमता के लिए जिम्मेदार है आपके frontal लोग, penitial लोग, temporal लोग या occipital लोग बताईएगा कौन सा जिम्मेदार है मेरे भाईया मेरे दोस C option temporal लोग ठीक है न इसलिए हम लोग किसी बात को ऐसे याद रखो, temporary ही सुनते हैं, एक side सुने temporary तोर पे और एक side उड़ा दिये बात को, यही करते हैं न, उड़ा दिये तो इसलिए आज के बात याद रखना कि आपके मस्तिस का temporal लोग ही सुनने के काम आता है इसलिए आप किसी की बात को भाव नहीं दे, तो चाहे हमारी हो चाह पहले मुख्य नाधिस कौन थे पताएगा कलकत्ता सुप्रीम कोट के पहले मुख्य नाधिस कौन हुआ करते थे याद रखना मेरे दोस्त मेरे भाई कलकत्ता सुप्रीम कोट के पहले हुआ करते थे एली जाइंपे इनके साथ तीन अन्य हुआ करते थे ठीक है एली जाइंपे वहीं दोस्त 1937 में जो फेडरल कोर्ट बना था उसके पहले जज का भी नाम कमेंड बॉक्स में तुरंद बता दीजे सर मौरिस गेवेर सर क्यों लगाना मौरिस गेवेर और हमारे सुप्रीम कोर्ट आजाद भारत के सुप्रीम कोर्ट के पहले कौन हीरा लाल जे कानिया जी ठीक है ना गवर्नर जनरल को किस अधिनियम द्वारा अध्यादेश जारी करने की सकती मिली भाई राष्ट्र पती तो आर्टिकल 123 के तहत अध्यादेश जारी करते हैं हम लोग बिटेन के समिधान से बहुत प्रभावित रहते हैं तो जरा बताओ किस के थुरू तो भाईया बी ओप् इस थाई बंदोबस्त ठीक है ना इस थाई यहाँ पर बंदोबस्त कर ले ना बंदोबस्त को बंगाल में कहा जाता था क्या कहा जाता था इस थाई बंदोबस्त को दोस्तों कहा जाता था जमिधारी बेवस्ता बंगाल में जमिधारी बेवस्ता के नाम से next किस गवर्नर ज प्रिपन को भारत का उधारक कहा जाता है ये बात जरूर याद रखना कभी भी आपसे पूछ सकता है लॉर्ड कैनिंग 1857 के क्रांती के समय वायसराय हुआ करता था और डलहोजी ने गोध हड़क नीती लाई थी ये बात भी आपको याद रखनी होगी चलिए नेक्स्ट कोई मराठों द्वारा एकत्रित कर के रूप में जाना जाता था भाई देखिए जजिया मराठों से कोई मतलब नहीं था चराई चराई सर ये इल्टू आपके उसने सुरू किया था चराई और गढ़ी कर ये दोनों तो आपके अलाउदिन खिलजी ने सुरू किया था तिर्थि जात्रा कर तो आपके कौन लेता था सल्तनत काल के समय भी चलता था और मुगल काल के समय भी यह मुगल काल का कर है दोस्त जजिया कर आपके सल्तनत काल के समय ही सुरू हो गया था सच कहो तो मुहम्मद बीन कासीम ने सबसे पहले 712 में जजिया ले लिया था और चराई और के अध्यक्षिता की कहां पे मोतिलाल नहरु जी जबाहर लाल नहरु जी के पिता या सरवाधिक फेमस है अपने 1923 के नहरु रिपोर्ट के लिए और इस प्रतिसद कितना होता है आप जानते हो कि आप से copper, bronze इन सब का combination पूस्ता रहता है तो German silver में दोस्तों होता है C option 0% भाई, silver उसमें थोड़ी मिला देंगे कि तुम लोग से वो काफी सस्ता होता है, ठीक है, next डेविड हरे और Alexander Duff के सयोग से कलकत्ता में निमलिखित में से किसने Hindu college की स्थापना की थी तो Henry, Lewis, Vivavian, Desario, ठीक है न, ये नहीं इस्वर्चन मिंदा सागर, ये नहीं, राजा, राम, मोहन, राग, बिलकुल इन्होंने कलकत्ता में Hindu college की स्थापना की थी, ठीक है, next भारती सम्मिधान में राष्ट्रपती के चुनाव का तरीका किस देश से लिया गया है सर, राष्ट्रपती का चुनाव का तरीका, हम लोग तरीका कहां से लिये हैं तो Ireland से, ठीक है न, मैनर कहां से लिये हैं, इम मेथ़ड आफ इलेक्शन आफ प्रेसिडेंट, Ireland से, net भारत छुड़ों अंदोलन के दोरान भारत का वायसराय कौन था, सर, भारत छुड़ों अंदोलन को हम लोग अगस्त क्रांती के नाम से भी जानते हैं, अगस्त क्रांती, इसी के दोरान आप्रेसन Zero Hour, अंगरेजों ने चलाया था, इसी से अवणा आसफ अली का संबंध है, और सर इस समय जो वायसराय हुआ करता था वो लॉड लिलिन ठगो हुआ करता था गांदी जी ने करो या मरो का नारा भी दिया सविना हवाग्या अंदोलन के सुभांकर के दोरां सुभारंभ के दोरां भारत के गवर्नर जनरल कौन थे बताइएगा देखो यार क्वेश्चन आज आ रहे हैं तेजी से क्योंकि चल लहा है रैपिड फायर तो ये मत उमीद रखना की क्वेश्चन आएगा धीमे इस क्वेश्चन का एंसर हो जाएगा दोस्सी लौड इर्विन क्योंकि लौड इर्विन भारत में 1926 में वायसराय बनके आया था और करीब 1931 तक लौड इर्विन भारत का वायसराय रहा था भारती संबिधान के किस मौलिक अधिकार में कहा गया है कि प्रतेक व्यक्ति को अपनी पसंद के धर्म का अभ्यास प्रचार और प्रसार करने का अधिकार है सर जाहिर सी बात है धर्म की स्वतंतरता आर्टिकल 25 से लेकर के दोस्ट 28 तक हमारे फंडामेंटल राइट के अंतरगर धार्मिक स्वतंतरता का वड़न मिलता है भारत पूरी तरह से संप्रभू लोकतांतरी गणराजी कब बना सर तभी बना जब हमारे देश का संविधान पूर रूप से लागू हुआ पूरी तरह से पूछ रहा है न वैसे तो आंसिक तोर पे हम 26 नॉम्मर 1949 को कुछ आर्टिकल ला दिये थे लेकिन 26 जनवरी 1950 निमलिखित में से कौन राष्ट्री एकता परिशद का अध्यक्ष है नेशनल चेर्मेन आफ नेशनल इंटिग्रेशन काउंसील हमेशा भारत देश के प्रधान मंत्री ही राष्ट्री एकता परिशद के अध्यक्ष होते है याद रखेगा देश के माननी परिशद मंत्री जो भी होंगे उस समय वही होंगे मतलव अर्तमान में नरेंदर मोधी जी नेश्ट भारती समजधान में कितने प्रकार के रीट है सर आटिकल 32 के अंतरगत सुप्रीम कोर्ट रीट जारी करता हाइचव प्रकार के question और question की speed thermos plus का अविसकार किया था team brunze ली ने और इसी team brunze ली ने दोस्ट w w w worldwide wave का भी अविसकार किया है ठीक है न विलियम जेमस अरे thermos flask का अविसकार किया है James Dewar ने ठीक है जेमस Dewar ने ये team brunze ली तो www का अविसकार रख है इसका यह option गलत है, यहाँ पर D option होगा, ठीक है न, James Dewar ने किया है, आपके इसका answer, D option इसका correct है, टीम ब्रंसली तो वर्ल्ड वाइड वेप क्या विसका रख है, next, भारत के संबिधान का भाग 4, निमलिकित में से किस से संबंदित है, भाग 4 की बात कर रहा है सर, तो आपके directive principle of state policy से संबंदित है, क्योंकि 4A तो आपके fundamental duty से संबंदित है, है की नहीं, 4A तो आपके fundamental duty से संबंदित है, और अगला question तो D option, directive principle of state policy, भाग 4, निमलिकित में से कौन सा ग्रह, दच्छिडा वर्थ घूमता है, कौन सा ऐसा ग्रह है दोस्ट, ऐसे दो ग्रह है दोस्ट, वीनस और जो दच्छिडा वर्थ घूमते हैं, प्रित्वी के विपरीद दिसा में जाते हैं, मतलब यहां सुर्योदय होता है, वेस्ट में पस्चिम में और सुर्यास्थ होता है, यहां इस्ट में पूर्म में, ठीक प्रित्वी के उल्टा चलते हैं, next question, निमलिकित में से कौन सा कार अब यार एक बार, 50 question पढ़ाने के बाद, एक बार तो कह सकता हो कि share कर दो, यहां पे 20 second के लिए मैं रुकूंगा, यदि आप लोग को लग रहा है, दोस्त की speed अच्छी है, तो यार एक बार सभी लोग share करो, आप लोग का प्यार और support ही energy देता है, नहीं तो आपको पता है दोस्त बिना सांस रोके, लगभग एक घंटे लगातार बोलता हूं, तो आपको अंदाजा होगा कि क्या energy और क्या यह question लिखने में time लगते होंगे, तो once time एक बार share करिए, इस question का right answer है दोस्त C, glucose, ठीक है न, कार्भो हाइडरेट पाचन का आंत में मुख उत पाद, glucose होता है, ठीक है, तो एक बार share करिए, मैं आगे बढ़ू, यार चलिए, ठीक है, मैं एक बार आगे बढ़ता हूं, लेकिन 10 तक गिनती गिनता हूं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नव, और दस, ठीक है, चलो, अगला कोशा, भारत की आकस्मिक्ता निधी का फंड होता है, एक आकस्मिक निधी होता है, एक संचित निधी होता है, पूछ रहा है, आकस्मिक्ता निधी का, तो इसका एंसर क्या हो जागा, C, भारत के राश्ट्र पती, ठीक है, चलिए, प्रिंसी सोनी जी, अगला कोशा, भारत का संविधान, अवसिष्ट सक्तियों मे नहीत है, तक Constitution of India, वेश्दर, रेसिड्यूर, रेसिड्यूरी पावर किसके पास है, रेसिड्यूरी पावर जाहिर सी बात है, कि हमारे पार्लियामेंट के बात, ठीक है, नेक्ट, संग सुची में सामिल है, कितने सब्जेक्ट है, यूनियन लिस्ट में, सर यूनियन गठन आयोक का गठन कप क्या गया था, सर इसके अधच हुआ करते थे, फजल अली, इसके अलावा सर इन में दो और मेंबर थे, हिर्दैनात कुंजरू और पानिककर जी, दो अन्य मेंबर भी थे, और इसका गठन हुआ था, उनीसो तिर्पन में, और इसी के आधार पे भास आवर प्लांट की सापना की जानी है, आपके B option उत्तर प्रदेश में, ठीक है, नेक्स्ट कुएस्टन, टाका लगाने वाले धातू के टुकडों में इस्तमाल होने वाले सोल्डर किस मिस्र धातू के होते हैं, आपको बताना है किस मिस्र धातू के बने होते हैं, जो आपका सोल्डर होता है दोस्त, आपनों के मुबाइल उबाइल में भी सोल्डिंग का बहुत प्रियोग है, और इस question का right answer है B, teen or late, ठीक है न, teen or late के बने होते हैं, next, उचने आले, मतलब हाई कोड या सरवचने आले, हाई कोड और सुप्रीम कोड के निमलिखित में से कौन सा व्यक होगे तो answer हो जाएगा, मतलब जिस पद पे उस व्यक्ति का हक नहीं है, फिर भी वो व्यक्ति उस पे अपना हक जता रहा है, तो ऐसे व्यक्ति के खिलाप सुप्रीम कोड और हाई कोड कौन सा रीड जारी करता है, तो उनके लिए जारी होता है क्यों वारेंटो, ठीक है न, कि किस अधिकार से आप ये काम कर रहे हो, नेक्ट, विधान सभा के सदस से हैं, ठीक है न, जो विधान सभा के सदस से होते हैं दोस्त, वो क्या होते हैं, तो याद रखेगा, विधान सभा के सदस, elected by the people, इनको हम कहते हैं MLA, Member of Legislative Assembly, जबकि यहीं पे अगर विधान होता दोस्त, तब आपका क्या हो जाते हैं, वो हो जाते हैं दोस्त, आपके MLC, और उनको आप क्या का, तो Member of Legislative Council, next question, अब अगला question है, भारत के नियंतरक, भारत के नियंतरक और महालेखा परिच्छा की न्यूपति कितने वर्सों के लिए की जाती हैं, देखो दोस्त, जनर Guardian of Public Fund, ठीक है न, Guardian of Public Fund, किसको कहते हैं, कहे कोहीं कहते हैं, ठीक है न, next, सरकरिया आयोग की न्यूक्ति की गए थी, the सरकरिया Commission was appointed, पताएगा तेजी से answer, रजनी परमार जी, गुरबाग जी, ममता देव, नूतन, मुहमद आसब, टिंकू, वर्सा, राजपूत, बताओ परसत के सदस्यों के कारेकाल के लिए चुने जाते हैं, जो दोस्त, MLC होते हैं, Member of Legislative Council, जिने आप हिंदी में विधायब भी कहते हो, ये कितने समय के लिए चूज किये जाते हैं, याद रखना, ये चूज किये जाते हैं, आपके 6 वर्स के लिए, ठीक है न, और हर दूसरे एक तीहाई विधान परसत के सदस्यों के लिए, रिटाइड हो जाते हैं, इनमें से किस देश में सबसे लंबी तट रेखा है, which of these countries has the longest coastal line, पताइएगा, longest coastal line किस में है, ठीक है न, तो मेरे भाई, the champ is here, इसका answer हो जाएगा, A option, कनाडा, कनाडा से ज्यादा कहां किसी के पा किस देट को A option, जून 21 को, ठीक है न, किस देट को जून 21 को, नेट, खंग चेंद जोंगा, राष्टी उद्यान कहां है, खंग चेंद जोंगा, राष्टी उद्यान कहां पढ़ता है, महराष्ट, उडिसा, राजस्थान या फिर सिक्किम, तो मेरे भाई, इस question का right answer है, आपात काली निस्ति के दौरान निमलिखित मूलभूत अधिकारों को निलंबित कर दिया जाता है, कौन से अधिकारों को छोड़ करके, सर दो ऐसे हैं, आर्टिकल 20 और 21, जिनको की आपात काल के दौरान भी निलंबित नहीं करते, और right to life and personal liberty, ये 21 में ही तो है, तो दोस्त इसका option क्या हो जाएगा, light right, जीवन प्राण एवं दैहिक स्वतंतरता, इसे राश्ट्रपती आर्टिकल 20 और 21 को इमर्जेंसी के समय भी क्या कर सकते हैं, आपके निलंबित नहीं कर सकते, next, राज्य सभा सदस्य का कारेकाल कितने वर्स का होता है, सर राज्य सभा सदस्य का कारेकाल होता है, छे वर्स का, और हर दूसरे वर्स एक तिहाई सदस, get retired, next, निलंखित में से कौन मौलिक कर्तवे अपनाए गए हैं, कौन से देश से, मौलिक कर्तवे, from which of the following are the fund, अच्छा, duties adopted, तो बजा, fundamental duty हम लोग लिये हैं, आपके USSR से, ठीक है न, सरदार सौंट सिंग कमेटी के अनुसां साफे, निलंखित में से किसे मध्रात्री के सुरी की भूमी कहा जाता है, मध्रात्री सुरी की भूमी, सर ये तो है आपका नार्वे, ठीक है न, सुर्योदय का देश, जापान हो जाता है, ठीक है न, next, पारिस्थितिकी सब्द, इकोलाजी टर्न, किसने क्या है, who coined the term, इकोलाजी, बताएगा, एन्रेस्थ हेकल, या फिर हचिंसन, या हीगो डिब्रीज, या रॉबर्ट ब्राउन, तो भईया, अन्रेस्थ हेकल, अन्रेस्थ हेकल ने दोस्तों, इकोलाजी सब्द लाया था, next question, एसिया की सबसे बड़ी लंबी नदी कौन सी है, अभी तक देश पढ़े थे, राज्य पढ़े थे, आज पूछ रहा है कि कौन सा पार्क है, जो बांगलादेश के साथ अपनी बाउंडरी को सेयर कर रहा है, बताएगा दोस्तों, विपिन कुमार, यार एक बार, अब देखो, यहां क्या मैं ये नहीं कह सकता, कि आप लोग कम सी कम 400 स्टुडेंट हो और 279 लाइक है, यार एक बार जरा लाइक करिएगा तो, एक बार जरा लाइक करिएगा, तो कौन सा पार्क, बांगलादेश के साथ अपनी सीमाओं को साजा करता है, एंसर है दोस्त, A, सुन्दर बन नेशनल पार्क, नेक्ट, भारती संविधान क पानुच्य, 343 किस के बारे में है? सर, 343 है आपकी भासाओं के बारे में, हिंदी as a official language के बारे में है, next, हर दो साल में, राज सभा के कितने सदस से चूने जाते हैं, मतलब ठीक है ना, हर दो साल में, सर, हर दो साल में, one-third, रिटाइड होते हैं, one-third, चूस कर लिए जाते ह चंडीगड किसके द्वारा डिजाइन किया गया था सर चंडीगड में ही सुखना लेक पड़ता है जो अक्सर पूस्ता और चंडीगड को डिजाइन किया था सर आपके ली कार्बुजियर ने चंडीगड में ही सर नेक चंद जी है जिन्होंने रॉक गार्डेन भी बनाया है नेक चंड़ जी जिनका अभी हाल ही में निधन हुआ था इन्होंने क्या बनाया है रॉक गार्डेन और सुखना लेक कहां पर पड़ता है तो सुखना लेक पड़ता है आपके चंड़ीगड में हरित क्रांती के जनक के रूप में किसे जाना जाता है सर देखिये वर्ल्ड वाइट जाना जाता है आपके नॉर्मन बोरलाग को लेकिन अगर भारत में बात करें तो MS. Swaminathan को MS. Swaminathan को जाना जाता है मानाव सरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथी कौन है पहली नहीं पूछा है याद रखिए का दूसरी पूछा है कि दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथी कौन है बताईए तो अच्छाए एक बात बताओ Question की Speed तेज आ रही है आप लोगों को Enjoy मिल रहा है की नहीं क्योंकि आप लोग कई बार कहते हो कि Sir थोड़ा तेज पढ़ाईए तेज पढ़ाईए बताओ ये Rapid Fire का Session कैसा लग रहा है और यार अगर अच्छा लग रहा है तो एक बार Like करके इसे कम से कम 500 प्लस करो ताकि मुझे भी लगे कि यार जो मैं मेहनत कर रहा हूँ जो मैं लगातार एनरजी दे रहा हूँ आप लोगों को कि पढ़ो पढ़ो आगे बढ़ो वो मेरी मेहनत सफल हो रही है इमानदारी से बताओ यार कल ये PPT बनाने में और अभी रात 9 बजे वाली PPT बनाने में आपको मैं बता दू दोस्त कि कम से कम 6 आवर लगते हैं इस PPT को बनाने में मिनिमम एक-एक सब्द टाइप करना पड़ता है लाइक मुझे ये बताएगा कि ये मेहनत सफल हो रही है की नहीं ठीक है ना एक बाद ठीक है तो मौली कर्तव्यों को भारती संविधान में संसोदन सर मौली कर्तव्यों को सामिल क्या गया है बैलिस में संविधान संसोदन से निमलिकित में से कौन मानो सरीर के विभिन भागों में आक्सीजन लेके जाता है सर मानो सरीर के विभिन भागों में RBC जिसे हम लोग Erythrocytes भी कहते हैं वो लेके जाता है ठीक है ना चलिए next question भारत में पश्चमी तटका उत्री भाग किस नाम से जाना जाता है यह question must है तो दोस्त इस question का answer क्या है A option next question राजिपाल पद की सपत लेता है राजिपाल गवर्नर टेक दा ओट आफ दा आफिस बाई किसके द्वारा सपत लेता है Chief Justice of High Court उस राज जी का जो मुखेन अधीस होता है उसके द्वारा next राज जी सभा के सदस्यों के अधिक्तम संख्या कितनी हो सकती है यह अलग की बात है कि वर्तमान में 245 मौझूद है ठीक है ना वर्तमान में 245 मौझूद है next मेथेनौल का रासाइनिक सुत्र क्या है मेथेनौल दमेथेनौल केमिकल फार्मूला इच भारत के समिधान का कौन सा अनुछेत अपने राज्यों को पंचायती राज के पहल करने का निर्देश देता है सर पंचायती राज का पहल आर्टिकल 40 जो की DPSP के अंतरगत आता है और सर इसी के अंतरगत ग्राम पंचायत के गठन की बात है next निमलिखित में से किसे सफेध हाथियों की भूमी का जाता है सर थाइलेंड को सफेध हाथियों की भूमी का जाता है अफरिका को अंद माधीब का जाता है क्यूबा को चीनी का कटोरा का जाता है और टर्की को दोस्त एसिया का मरीज का जाता है next विधान परिशत की सदस्यता के लिए नियूंतम आयू सीमा क्या है विधान सभा नहीं पूछ रहा है ये एकदम राज्य सभा की तरव वर्क करता है और दोस्त इसका भी क्या है तीस वर्स इस तरीके से राज्य सभा का तीस वर्स और आगर यही लोग सभा होता और विधान एंसर हो जाता 25 वर्स नेक्स भारत के निमलिकित मुख नाधी सो में से किसने भारत के राष्ट्रपती के रूप में भी काम किया है बताईएगा भारत के निमलिकित मुख और याद रखिएगा आज रात आज रात 9 बजे करेंट अफ़ेर का भी रैपीड फायर है पिछले इस कुश्चन का एंसर है जस्टिस एम हिदाय तुल्ला समीधान का कौन सा अनुछेद राष्टपती को सलाह देने के लिए सर्वत चन्याले के अनमती देता है भाईया आर्टिकल 143 के अंतरगत राष्टपती सपत लेते हैं पंचायती राजपर जीवी के राव समीती का ग आपके तापी नदी डेल्टा नहीं बनाएगी क्योंकि डेल्टा आपके इधर वाली गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, गंगा और ब्रह्मपुत्र बनाती हैं तापी, लूनी, माहे और नर्मदा ये सब एश्चुरी बनाती है बांदोगड राष्टी उद्यान कहा है सर वहीं है जहां किसली है, वहीं है जहां फॉसिल नेशनल पार्क है, वहीं है जहां गोविंदगर नेशनल पार्क है, गोविंदगर अस्थान, परेटक अस्थान पढ़ता और एंसर है, मध्य प्रदेश, राज्यों में सरवाधिक नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में हैं, ओवर ओल कर दोगे तो अंदमान निकोबार भी सी के बराबर है बट ये तो union territory है नेक्स इंटरनेशनल डेटलाइन क्या है पताएगा इंटरनेशनल डेटलाइन क्या है सर इंटरनेशनल डेटलाइन है आपके it is the 180 degree longitude it is the 180 degree longitude next question यदी राज आपात काल घोसित किया जाता है मतलब state emergency declare किया जाता है तो उसे कितने समय के बाद संसदी अनुमोधन की निश्चित आवे सकता होगी सर आवशकता होगी उसे 6 माह के अंदर मतलब संसत की पहली बैठा को उसके 14 दिन के अंदर वो पास होना चीए next समिधान सभा के विचार वीमर्स को निर्देशित करने का उद्देश है किसके संकल्प द्वारा इस्थांतरित किया गया है बताओ the objective resolution to guide the deliberation of the assembly was moved by objective resolution आपके पंडित जवाहरलाल नहरूजी next भारती राष्टी कांग्रेस के किस सत्र में कांग्रेस और मुस्लिम लीग में एतिहासिक समझाता हुआ था सर ये हुआ था 1916 में जब आपके कांग्रेस और मुस्लिम लीग में भी समझाता हुआ था गरमदल और नरमदल में भी समझाता हुआ था next लखनो अधिवेशन राजब्यारी गोस अध्यचता 1906 में कलकत्ता में कांग्रेस अधिवेशन के अध्यचता निमलिखित में से किस नेता ने की थी 1906 में सर किये थे दादा भाई नरोजी और ये इसलिए पूस्ता है क्योंकि उसी वर्स मुस्लिम लीग की स्थापना से किस लाजिय में बوسिए घया भांग दोमिखित मेंस स्थापना हुछिक रहा हुए जाता था सर देश बंधू तो चित्रणजनाज जी थे जबिन बंधू सीएफ ऐंडरूस थे दीन बंधू कौन थे दोस्ट तो सीता एंडरूस से नेट्व जैमिनी राय क्या है जैमिनी राय सर एक प्रसिध्द चितरकार है next question उपनिसत काल के राजा अश्वपती कहां के सासक थे तो अश्वपती सासक हुआ करते थे दोस्त कैके नामक जनपत के वैदिक नदी कुंभा काबुल का स्थान कहां निर्धारित होना चीए पता यह जड़ा कहां पर होना चीए आपकी कुंभा नदी आधुनिक पॉइंट आधुनिक पॉइंट आप यह जड़ी हम लोग देखें तो अफगानिस्तान ने पिकासो का संबंध किससे है पिकासो सर पाबलो पिकासो बहुत बड़े चितरकार है लिनाड़ो दविंसी पाबलो विकासो यह लोग अबुसंमद मनसूर आगा रजा यह सब चितरकार है सोया प्रदेश नेक्स्ट वर्तमान में हमारे संभीधान में कितने मौलीक कर्तव्य हैं बताईएगा कितने मौलीक कर्तव्य हैं वर्तमान में हमारे संभीधान में सर मौलीक कर्तव्यों की संख्या यदि हम लोग देखें तो 12 हैं लेकिन दोस्त याद रखना जो सरदार स्वन सिंग थे एक पॉइंट याद रखना इन्होंने मोल रूप से आठ कर्तवें ही आठ ड्यूटी ही सुझाये थे भारत सरकार ने 10 ड्यूटी लागू किया था वर्तमान में 11 ड्यूटी मौजूद है नेक्स्ट दिल्ली में 1857 के बिद्रो का नेता कौन था तो भाई दिल्ली में अठार सताउन के बिद्रो के नेता हुआ करते थे जनरल बक्त खा लेकिन ये बहादूर साज जफर दिती के अस्थान पे नर्तित तो दे रहे थे क्योंकि ये काफी बुजूर्ग हुआ करते थे उपनिशत काल के यार यह question तो दुबारा आ गया कहके अब रट जाना अब रट जाना इस question को वैदिक नदी इसको फिर से रट जाओ बी option अफगानिस्तान कभी कभी होता है नियार इंसान हुई आर वो लिखने में दो question repeat हो गए नासा का मुख्याले कहा है भाई नासा का मुख्याले तो जाहिर सी बात है अमेरिका लिये बैठा है अमेरिका कहीं है Next National Aeronauticals and Space Administration नासा कहा है अब particular जगा कर दिया तो अमेरिका के washing garden में तिरती आंगल मराठा युद्ध संबंदित है देखो चार आंगल मराठा युद्ध हुए थे चौथे में टीपू सुल्तान मरा था दूसरे में हैदर अली मरे थे और तिरती आंगल मराठा युद्ध संबंदित है दोस्तों आपके सी लॉड हेस्टिंग से इसी वेलेजली न टीपू सुल्तान को चोथे आंगल मराठा युद में मारा था सती प्रथा पर पाबंदी किसने लगाए था बताईएगा सती प्रथा पर पाबंदी किसने लगाई याद रखना दो सती प्रथा पर पाबंदी लगाने वाला लॉर्ड बिलियम बेंटिक ठीक है ना लॉर्ड बिलियम बेंटिक नेक्स निमलिकित में से किस भारती फाउंडेशन ने अगस्त 2020 में फूड वीजन 2050 पुरुसकार प्राप्त किया ठीक है ना 2020 पुरुसकार ये 50 नी होगा 20 ही होना चीए और इसका एंसर है दोस्त B आप्शन नांदी फाउंडेशन नेच्ट पृत्वी विज्ञान मंत्राल है भारत सरकार द्वारा जुलाई 2020 में निमलिकित में से किसे पृत्वी प्रणाली विज्ञान में लाइफ टाइम उत्कृष्टता पुरुसकार प्रदान किया गया है बताओ लाइफ टाइम एचिवमेंट जो उत्कृष्टता पुरुसकार दिया गया है दोस्त वो दिया गया है असोग साहनी को नेच्ट जेम्स एंड्रू रामसे भारत के किस गवर्नर जनरल का असली नाम था बताइए जेम्स डेब्लीू रामसे भाई एक बार यार लाइक वाई करके आगे बढ़ते रहो क्यों दोस्त ब्रिटिस हडपना चाहते थे खराब प्रसासन के नाम पे क्योंकि गोध हडप नीति के अंतरगत वो हडप नहीं पायते तो इसका एंसर क्या हो जाएगा डी 1856 नेच्ट उपदेश मुद्रा या भाव का नाम क्या है आप गौतम गुद्धी की मुर्ति को देखो अ लिए जो हिंदू चित्रकला किस चित्रात्मकला से निकट से जुड़ी हुई है याद रखेगा बौध पुजारी ठीक है ना बौध पुजारी नेच्ट बौध धर्म का त्रिसूली आकार प्रति क्या नहीं दरसाता है तीन चीजे उसमें है सर बुद्ध है धम है संग है लेकिन निर्वाण नहीं है बुद्ध धम संग ये तीन चीजें त्रिसूली आकार में है लेकिन निर्वाण नहीं है नेच्ट गौतम बुद्ध के उपदेशों की भासा क्या थी पताइएगा वो कौन है, महविर जैन, इन में से कौन एक भारती गणितक है थे, भारती गणितक हुआ करते हैं, आपके भासकर, नेता जी सुवास्चंदर बोस, इस पोर्च इंस्ट्वूट, नेता जी सुवास चंदर बोस, राश्टरी क्रिणा संस्थान कहाँ पेश्थीत है, तो दोस् वीवी पारा क्या है मैंने ये question कराया है वीवी पारा ओवी पारा दोस्तों इन में से देखता हूं answer क्या करता है धवनिया जो जिंदा नहीं जो जिंदा पैदा होती है उन्हें हम वीवी पारा कहते हैं यहां पर arteries that come alive हाँ ठीक है जिंदा वाले तो वीवी पारा ओवी पारा निम्लिकित में से कौन? बौत धर्म का प्रचार करने स्रिलंका गया था, बौत धर्म का प्रचार करने असोक का लड़का और लड़की संग मित्रा और महेंद्र दोनों ही स्रिलंका गया थे, ठीक है न? नेस्ट कोईशन, आर यू को एक प्रचाती के रूप में नामांकित करने वाला पहला यूरोपी कौन था? कि आर यू कोई भासा नहीं एक प्रचाती थी, ऐसा कहने वाला पहला वेक्ति हुआ करता था, मैक्स मुलर, इसी ने कहा था, आर यू केम फ्राम सेंट्रल एसीया, इस लिएम एन वेटिकल, हिर्दय की भित्ति के कितनी परते होते हैं, बताइएगा, how many layers of the heart while are there, तो भाईया हिर्दय की भित्ति की चार परतिया होते हैं, ठीक है ना, चार लेयर होते हैं, नेक्स्ट कोईशन, निम्ण में से कौन सी कोशिकाएं, रक्त की कोशिकाएं नहीं है, सर इसमें से रक्त की कोशिकाएं आपके white cells नहीं है, ठीक है ना, white cell जो हैं आपके वो, रक्त कोशिकाओं के अंतर करते हैं, लाल रक्त कोशिकाओं का विःटन मुखिता सरीर के किन अंगों में होता है, तो सर लाल रक्त कोशिकाएं आपके уже smplein, जिसे आप पलीहा कहते हो, तो दोस्त लीवर और स्प्लीन को हम लोग क्या कते हैं स्प्लीन को RBC की कबर भी कहते हैं ये बात आपको थोड़ा सा याद रखनी होगी मैं एक चीज देख रहा हूं यार अगला कोश्चन थोड़ा आप लोग के जो कमेंड की संक्या है वो धीमे पढ़ गई है धीमे नहीं पढ़ना चीए तेज होना चीए स्वतंद्र भारत के लिए संविधान की रचना है तू संविधान सभा का विचार स्वर्प्रथम किसने लाया था तो भाईया संविधान सभा का विचार स्वर्प्रथम लाया था आपके कांग्रेस पार्टी ने 1936 में ने निमनिखित में स निम्न में से किसने बिटिस यूग की केंद्री लेजिसलेटिव एसेंबली तथा स्वतंत्र भारत की संसत में अध्यक्ष का पत सम्हाला भाई वो थे आपके गणेश वासुदेव मावलंकर बहुत बड़ा नाम है यह गणेश वासुदेव मावलंकर आवर्त सानी में तरल गैर धातु है कौन सा है तो सर वो है आपका ब्रोमीन ठीक है ना ब्रोमीन नेट संभीधान दक कॉंस्ट्यूशन नेम्स आवर कंट्री एस इंगलिस वाले सेंसर करो ठीक है इंगलिस वाले सेंसर करो तो कॉंस्ट्यूशन नेम आवर कंट्री एस भारत इंडिया इंड प्रीक्तर राजेंद्र प्रसाद राष्ट्रपती हुआ करते थे, तो एस राधा कुछनन उनके साथ उप राष्ट्रपती हुआ करते थे, ठीक है न, उप राष्ट्रपती हुआ करते थे, next question, भारत का राष्ट्रपती किसका एक अभिन्य भाग है, sir, President of India, लोगसभा और रा कुछ आता ठीक है न तो इसका answer क्या है दोस्त मार्क सटल वर्त मार्क सटल वर्त इसका राइट answer है ठीक है न? राइट answer है next question अंग्रेजी चैनल पार करने वाला पहला भारती एक और भारती मिहर सेंद Questions ठीक है कथक एक सास्थ्री निर्त है दोस्तों याद रखना कथक उत्तर भारत काई स्पेसली उत्तर प्रदेश में कथक किया जाता है भारत आने वाले अमेरिका के पहले राष्ट्रपती कौन थे बताएगा भारत आने वाले अमेरिका के पहले राष्ट्रपती याद रखना भारत आने वाले अमेरिका के पहले राष्ट्रपती है ठीक है ना, next, प्राचीनकाल में कन्नौज किस राज जी की, किस राजा की राजधानी हुआ करती थी, दोस्तों प्राचीनकाल में हर्स वर्धन, वर्धन वंस के समय कन्नौज राजधानी हुआ करती थी, इसी कन्नौज प्याधिकार को ले करके इतिहास में एक युद्ध दु जाता है चुकि दोस्त ये काफी हलका होता है और इसका उपयोग लड़ाकु विमानों में किया जाता है इसलिए इसे हम टाइटेनियम को कहते हैं ठीक है कैंक हो जाएगा दोस्त इसका हो जाएगा दोस्त इसका जाएगा सी साइसों स्वाध किस प्रकार की संवेदना है है अब यहाँ पर साइन्स के कुशन लगातार आ रहे हैं क्योंकि rapid fire है हर सक्षं के questions आपके सामने रहेंगे स्वाद किस प्रकार की संबेदना है सर स्वाद संबेदना है रासायनी ठीक है ना next question नदी अंधतार river blindness किस कारण होता है बताईए अब बताओ कई लोग night blindness अब यहाँ पर इसका सही होगा दोस्ट dance अथवा night kit से ठीक है ना एकदम यह night blindness से अलग चीज हो गया ठीक है next आकार के संदर्व में हमारे सौर मंडल में मंगर ग्रह किस अस्थान पे है question अपने आप में छोटा है लेकिन आप यह देखिए कि याद नहीं होगा आप खुद से कर लो क्या याद है तो दोस्त इसका answer आपके C option सात्वी नंबर पे आता है next सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है which is the coldest planus तो सबसे ठंडा ग्रह है दोस्त आपका Neptune ठीक है ना यह लीजे भारत में बिजली उत्पादन का प्रमुख सुरोत कौन है कोईला, गैस, प्रमाडू या फिर आपके हाइड्रो इलेक्ट्रिक तो दोस्तो बिजली उत्पादन आज भी हम लोग कोईला के उपर बहुत हद तक dependent है ठीक है ना बहुत हद तक dependent है next विधान सभा के विचार विमर्ज को निर्देशित करने के लिए उद्देश संकल किसके द्वारा प्रदर्शित किया गया था प्रस्तावित किया गया तो उद्देश संकल objective resolution जवाहरलाल नहरू next एक बात याद रखना आज रात 9 बजे आपके पिछले 8 माह का मार्च 2021 जो चलना है हम लोग क्या पढ़ने वाले है current affair का rapid fire आके चेक करना की कितने लोगों का current affair का rapid fire वहाँ पे strong है ठीक है आज ही रात 9 बजे इसी channel पे यही faculty इसी तरीके की class तो इस question का answer क्या है money bill ठीक है ना राज्य सभा में money bill स्टार्ट नहीं किया जा सकता सिर्फ लोग सभा में पहले भारतिय मुखी चुना आयुक्त कौन है पहले भारतिय मुखी चुना आयुक्त कौन है तो पहले भारतिय मुखी चुना आयुक्त है आपके B option सुकुमार सेन ठीक है ना who was the first Indian chief election commissioner सुकुमार सेन महराष्ट की संसदी सीटों की संख्या कितनी है तो answer है दोस्ट D 48 ठीक है ना 48 नेक्स पुर्टगाल की राजधानी क्या है वर्ल्ड जियोग्राफी का question बताइए पुर्टगाल की राजधानी क्या है तो पुर्टगाल की राजधानी लिस्बन है फुटबाल खेलने में टॉप की country है सुराज मेरा जन्म सिद अधिकार है और राजकोसी नीती का उपकरण नहीं है फिस्कल पॉलिसी का इसमें से आपके क्या करता है इंस्टुमेंट नहीं है कौन सा नहीं है दोस्तों याद रखेगा आपके A option open market operation इसका नहीं है next question कपास उत्पादन के लिए निमलिखित में से कौन से मिट्टी उप्यूक्त है तो सर प्रधान मंत्री को राश्ट पती द्वारा किस अनुच्छेद द्वारा निउप्ट किया जाता है ठीक है न तो दोस्त याद रखेगा B option आर्टिकल 75 के द्वारा प्रधान मंत्री की निउप्टी राश्ट पती करते हैं 1527 में बाबर और राजपुतों के बीच कौन सी लड़ाई लड़ी गए थी तो दोस्त वो लड़ाई लड़ी गए थी खानवा का यूद ठीक है ना घागरा का पानिपत का पहला तो 1526 इस्वी है और घागरा यूद आपके कब है 1529 और चंदेरी का यूद आपके 1528 इस्वी ठीक है यह याद रखिएगा चलिए next question पे आगे बढ़ते हैं ठीक है next question पे आगे बढ़ते तो इस question का एंसर बी option आपका क्या है बिलकोल correct है ठीक है next अगला question गंगा को दच्छिड की और से जोडने वाली नदी का नाम बताईए गंगा में जो दच्छिड की और से आ करके उस नदी का नाम बताओ, बताइए उस नदी का नाम क्या है, अच्छा तुम लोग को एक लिटरल बात बताओ, जब आप एक घंटे तक पूरी एनरजी के साथ इस तरीके से बोल लेते हो, तो आपका सर अंदर से घूम जाता है, मैं लिटरली बताओ कि मैं इस समय क्या महसूस कर रहा हूँ, मैं महसूस कर रहा हूँ कि लैप टॉप मेरे सामने से घूम रहा है, मेरा सर घूम रहा है, क्योंकि यार समझ रहो ना, एक लिमिट होती है किसी चीज की, उसके बाद दिमाग भी बलब बलब करने लगता है, कि यार कर क्या रहे हो, तो जैसे अब थोड़ा रिलैक्स की जरूरत है, तो एक आख मिनट मैं अपने लेक्चर की स्पीड को धीमा करूँगा, क्योंकि यार मैं बताओ, ऐसा होता है, कभी एक घंटे लगाता रहे ही एनर्जी के साथ बोल के देखना, तो समझ में आ जाएगा, ये सो नदी पटना के पास जा करके मिलती है थीक है न, पटना के पास जा करके, नेक्स कोईस्टन पर जाते हैं, आप लोग इसका एंसर करिए, अल्माटी डैम is on which of the following river, थीक है न, बताओ इसका क्या एंसर होगा, अल्माटी डैम, चलो ठीक है, तो अल्माटी डैम मुझे पानी है, तो इसका एंसर क्या हो जागा, बत एंसर करो, कमजे कम एंसर तो इसका होई जाए, एंसर क्रिशन, ठीक है न, रिदम नहीं टूटना चीए, क्योंकि बाई चल रहा है आपके rapid fire, तो वो मेरी problem है, यह आप लोग करिए, ठीक है न, चलो इसको बताओ, गरीबी रेखा किया अधाना की समिक्षा के लिए किस समित तेहंदुलकर है, ठीक है न, यह सुरेश तेहंदुलकर है, इनको सचिन तेहंदुलकर मत समझ लेना, नगरपालिका में महिलाओं के लिए कितनी सीट आरक्षित है, दोस्तों नगरपालिका में वन थर्ड आरक्षित है, काकोडी सर्यंत्र किस वर्स हुआ था, सर काकोडी सर योगा 1925 एट डाउन पैसेंजर ट्रेंड को रूड़ा गया था पंडी चंसेखा राजाद इसमें से भागने में काम्याब हुए थे नेक्सट निमलिकित में से कौन सानुचेद भारत के राष्ठपती को संसत के दोनों सद्नों की संयुग्त भैठक को बुलाने का अधिकार देता है दोस्तो इसका अधिकार देता है आपके 108 ओप्शन कहता है कि आप दोनों सद्नों को बुला सकते हूं नेक्स्ट हडपा काल की एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली कहां खोजी गई है धौला वीरा में कहां खोजी गई है तो धौला वीरा में नेक्स्ट कोईशन भारती सम्विधान के निमलिकित में से कौन सानुछेद वितायो की न्युक्ति के लिए प्रदान करता है वितायो का जिगर मिलता है आर्टिकल 280 में आप हमारे टेलिग्राम आइडी से जुड़करके इन सारे पीडियाफ को ले सकते हैं अड़ा 247 GS by आशुतोष सर ये मेरा टेलिग्राम आइडी है ठीक है ना अड़ा 247 GS by आशुतोष सर पीडियाफ वहाँ पे आपको मिल जाएगी इसका मतलब है सर बी आप्शन लखनाव पैक जिसमें गरम दल नरम दल और मुस्लिम लिगत था कांग्रेस एक हो गई थी एलिवेटर का विसकार किस ने क्या था लिफ्ट का विसकार याद रखो मैंने एक बार बताया था ना कि लिफ्ट में ओटिस जरूर लिखा रहता है नहीं है सर आसियान का सदसे कौन सा नहीं है तो भारत इसका सदसे नहीं है ने राश्टपती को उनके सामान कारेकाल की समापती से पहले उनके कारेकाल से किस किसी फारिस पर हटाया जा सकता है दोस्तों संसत के दोनों सदन जब महाभियोग जैसी प्रक्रिया ला करके कर दें तब राष्टपती को हटाया जा सकता है। समिधान सभादवारा अबजेक्टिव रूजलूशन को सरोसमत्ती से कब अपनाए गया था। उद्देश प्रस्ताओ। तो दोस्तों ये था आपके 26 नवंबर 1946 नेट। एक राजनेतिक दल के रूप में मुस्लिम लिग की स्थापना कब हुई थी। वर्स भर वर्सा होती रहती है मेरे भाई D-Option भूमध रेखिए छेतर में निक्की क्या है अब यहां पे निक्की किसी का नाम नहीं है भाईया ये टोक्यो के सेर बाजार सेर मुल का सुचकांक है ठीक है ना सेर मुल का सुचकांक है नेक्स अगला कोश्चन निमलकित में से कौन सा यूग में सही ढंग से मेल नहीं खाता है सर जोग करनाटक धुआधार मद्यप्रदेश हुन्रूज यही पे मैच नहीं खाता पापनासम ही मानचल प्रदेश आज जरूर बताना कि यह पापनासम किस इस्टेट में पढ़ता है अज यह जरूर जाकर के लेक्चर के पात कमेंट करना नेक्ट निमलिखित में से कौन सही धंग से मेल नहीं खाता लोग टक मडिपूर सांबर राजस्थान लोना सर हुसेन सागर करनाटक में नहीं है सर यह तो आंध्र प्रदेश में है न यह मैच नहीं करता है सही है कि नहीं कपिल धारा फाल्स किस नदी परिस्थित है कपिल धारा नर्मदा नदी मध्यप्रदेश ठीक है न नर्मदा नदी मध्यप्रदेश चलिएगा अगला कोश्चन दोस्त गौतम बुद्धा दोरा प्रवच्चन के लिए इस्तमाल की जाने वाली भासा कौन सी थी मतलब बहुत 1872 में पॉली अनियमिजञणर्णा Irregular Census of India हुई थी उसने किया था अजमेर में अजमेर में ही दोस्तों आपके अन्ना सागर जील है और अजमेर के ही पास आपका क्या प्रव्वत ये किसके पास है दोस्तू ये आपके है C option न 7 हुआ करती थी सदस्यों की संख्या next question तो ठीक है अगला question आपके screen पर यह रहा प्रिसिद विरुपाक्ष मंदिर कहां पर विरुक्ष नहीं यहां विरुपाक्ष टेंपल इंगलिस वाले सेंसर करिए विरुपाक्ष टेंपल हुआ करता था दोस्त हमपी जहां पर आज विजय नगर के आउसेस पाए जाते हैं विजय नगर के जहां आउसेस पाए जाते हैं वो हमपी है यह ठीक है ना तो next question यह रहा निमलिकित में से कौन सी काली दास की रचना नहीं है कौन सी काली दास की रचना नहीं है दोस्त यह आपको बताना है तो काली दास की रचना इसमें से D option कादंबरी नहीं है यह सब काली दास की रचना है लेकिन यह नहीं है आपके कौन सी कादंबरी तान सेन अकबर की अदालत में सबसे प्रशिद संगितकार का मूल नेम क्या था तो तान सेन का नाम हुआ करता था रामतनु पांडे C option इसका राइट है रामतनु पांडे इसका राइट एंसर है इबन बतूता किसके सासनकाल के दौरान भारत आया था दोस्तो इबन बतूता जिसने रेहला नामक प्रशिद किताब लिखी है किसके सासनकाल के दौरान आया था तो C option मुहम्मद बीन तुगलक के नेक्ट कोईशन 1922 के बाद से असायोग आंडोलन किस कारण वापस ले लिया गया था बताइएगा असायोग आंडोलन 1922 का असायोग आंडोलन 1920 का असायोग आंडोलन किस कारण वापस ले लिया गया था 1922 में हुए चौरी-चौरा हत्या कारण के कारण The servants of Indian society के संस्थापक कौन थे तो दोस्तो याद रखेगा 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले जो कि Indian National Congress के 1905 में अध्यर्ष भी थे उसी समय बंगाल का विभाजन भी हुआ था और गांधी जी के ये क्या थे राजनैतिक गुरू भी थे पॉलिटिकल गुरू और गोपाल कृष्ण गोखले का गुरू कौन था तो महादेव गोविंद रानाडे, M.G. रानाडे नेस्ट कॉइशन निमलिकित में से कौन कैबिनेट मिशन का सदस से नहीं है बताए कौन नहीं है तो कैबिनेट मिशन का सदस से भी सर जॉन साइमन नहीं है अब दोस्त आज ये 200 कॉइशन आज साम में याद रखिएगा नौ बजे पिछले आठ माह का करेंट अफेयर लेके आ रहा हूँ पिछले आठ माह का करेंट अफेयर आज रात नौ बजे लेके आ रहा हूँ आज हैं S.S.C. अड़ा पे साथी साथ दोस्त आपके लिए S.S.C. CGL का क्रेंस कोर्स बैच है जो आज और मात राज मेरे कोर्ट से 80% छूट पे मिल ला है लगभग 80% छूट पे ये बैच मिल रहा है दोस्त जुड़ जाओ और साथी साथ दोस्त आज चुकी स्पेशल क्लास रखवाया मैंने तो मेरे कोर्ट से चाहे ये test series हो चाहे ये group D का बैच हो चाहे ये ये हो ये सब दोस्त मेरे code Y182 से 80% आफ पे लगभग 80% आफ पे मिल रहा है ये आज की मेहनत की वज़ा से कुछ extra छूट मेरे code पे है दोस्त जो आज हमें management दोरा मिला तो आप इसका फाइदा उठा है साथ ही साथ दोस्त CHSL का जिनके अगले महिने exam है उनके लिए ये धुआधार सांदार लगातार test series है तो जुड़िएगा जरूर ठीक है न ये पे भी 80% आज आज आपके लिए आफ है एक बात आपको कहना चाहूँगा रात 9 बजे एकदम ready रहना इस GS के rapid fire के लिए रात 9 बजे एक बार comment करके सभी लोग बताओ कि हाँ सर ready रहेंगे विकास आर्ट वल जी रेमान बनारसी पान जी एक बात याद रखना दोस्त ये महनत ये सिर्फ आपके लिए है बस आप लोग एक बार सफलता प्राप्त करो यार आप जब selection लेके मुझे inform करते हो टेलीग्राम, facebook, whatsapp पे न कि सर मेरा selection हुआ है तो बहुत proud feel होता है ठीक है न तो please मेरे दोस्तों मेरे साथ जुडो और इस session को साम वाले session को जादा से जादा share करिये ठीक है न हाथ कम ही नहीं कर रहा था कोई बात ने, कोई बात ने, ठीक है न तो चलो मुहमत साहिल, सभी दोस्त जितने लोगों का मैं नाम नहीं ले पारो लेकिन मैं comment में आप सभी को देख रहा हूँ तो उम्मीद करता हूँ दोस्त कि आप क्या करेंगे, session को like, share और subscribe जरूर करेंगे जब तक आप चैनल को दोस्त subscribe नहीं करते हो, हमारे साथ आपका जुडाओ नहीं हो पाता है तो चैनल को like, share, subscribe जरूर करेंगे और बने रही है हमारे साथ, क्योंकि जब तक आप चैनल पे हैं, तभी तक हमारा आपका relation जरूर चलता रहेगा, बाकी आप हमारे साथ, टेलीग्राम आईडी पे भी जुड सकते हैं, अड़ा के Facebook पेज पे भी आप विजिट कर सकते हैं, ठीक है, तो thank you so much और आपके लिए जो deal of the day है, वो सबसे बड़ी deal यही है दोस्त, कि railway group D के लिए जो बैच है दोस्त, आज यह सब कुछ लगभग 80% आफ पे मिलना है, इसका फायदा उठा लो, लगभग 80% मेरे code के थूँ, साथ ही साथ दोस्त, आप यह जो CGL के लिए आप crash course बैच भी आ रहा है, इसका भी आप फायदा उठा सकते हैं आज मेरे code के थूँ, ठीक है ना बात का reply, नहीं सुशीला प्रजापती जी आपने वो server की बात की थी, वो मुझे ध्यान है कि server आज down है, MTS का ऐसा आपने बताया तो में भी उसके बारे मुझे ध्यान नहीं है, ठीक है ना, चलिए, thank you so much, अपना ध्यान दीजेगा care करिएगा, thank you so much